चलिए दोस्तों लेके आया हूं और एक जबरदस्त वीडियो, और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Xiaomi की तरफ से रिसेंटली लॉन्च हुआ Mi 10i इस Phone के बारे में। अब ये जो Phone है ये अंडर 25,000 बहुत ही बढ़िया Phone है या फिर नहीं, या फिर इस Phone को आपको लेना चाहिए या फिर नहीं, ये अगर आपको डिसीजन लेना है तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले प्राइसिंग के साथ। अब ये Phone जो है इसका six G B RAM sixty four G B variant, ये जो है ये Xiaomi ने ऐड करते वक्त ही दिखा दिया कि कमिंग सून, मतलब कब आएगा ये पता नहीं। इस Phone का प्री बुकिंग जो है वो चालू हो गया ऑलरेडी, लेकिन इसमें आपको six G B RAM sixty four G B storage वाला वेरिएंट जो है वो नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके नीचे लिखा गया है कमिंग सून। ये कब तक आएगा नहीं आएगा ये अभी तक पता नहीं। जैसे वन प्लस ने किया था वन प्लस नॉर्ड के साथ, वैसे ही प्राइस हमें अट्रैक्टिव दिखा दी है कि 21,000 में ये फ़ोन मिल रहा है, लेकिन अगर आप रियलिटी में कंफर्म करने जाएंगे तो ये फ़ोन आपको 22,000 में पड़ेगा। मतलब जो six G B RAM one twenty eight G B storage वाला वेरिएंट है वही अवेलेबल है, लेकिन आप उसको भी कम प्राइस पे खरीद सकते हैं। तो कैसे? आप अगर आई सी आई सी आई बैंक का कार्ड यूज़ करते तो आप उस फ़ोन को भी 20,000 के अराउंड खरीद सकते हैं। अगर आपके आजू बाजू में किसी के पास होगा तो आप उससे इस फ़ोन को खरीद सकते हैं। अब बात करते हैं इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में। तो इस Phone में 6.67 इंचेस का एक I P S L C D display दिया है। अब ये Xiaomi का जो है ये रेगुलर पैटर्न हो गया है, क्योंकि सारे फोन्स में वो इसी साइज के डिस्प्ले देते हैं, और इस Phone में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला पैनल दिया है। अब 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट से क्या होगा, गेमिंग वगैरह आप ठीक ठाक कर पाएंगे, लेकिन ये समझ लीजिए दोस्तों एक I P S L C D display है और एमोलेड नहीं है, ये समझ लीजिए। अगर आपको इसके बारे में डिफरेंस देखना है तो आप एक I P S L C D display वाला फ़ोन लेके जाइए, कहीं पर धूप में लेके जाइए और एक एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन लेके जाइए, तो आपको क्लियरली इसके ऊपर का डिफरेंस समझ में आएगा। और अब बात करते हैं इस Phone में जो प्रोसेसर आता है। इस Phone में प्रोसेसर आता है Qualcomm snapdragon 750G, eight N M technology पे बेस्ड है, बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है। लेकिन ये जो है 5G के दो ही बैंड को सपोर्ट करता है, ऐसे तो बॉक्स पे लिखा है। अब ये जो है ये 5G के सारे बैंड्स को सॉफ्टवेयर के साथ सपोर्ट करेगा नहीं करेगा ये अभी तक पता नहीं है। ये फ़ोन गेमिंग के लिए, रेगुलर रिसर्च के लिए बहुत ही बढ़िया है, लेकिन अगर आप ये सोच के ले रहे हैं कि आप एक 5G phone ले रहे हैं और फ्यूचर में ये 5G proof होगा, तो आपको दोबारा से सोचना चाहिए कि आपको इस फ़ोन को लेना है या फिर नहीं, क्योंकि 5G के सिर्फ दो ही बैंड्स को सपोर्ट करता है, आगे वाले बैंड को सपोर्ट करेगा नहीं करेगा ये अभी तक Xiaomi ने क्लियर नहीं किया है, तो आपको इस चीज़ को भी ध्यान में रखना होगा। और अब बात करते हैं मेन हाईलाइट की, कैमरा। बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया Xiaomi ने। 108 मेगापिक्सल का सेंसर, 108 मेगापिक्सल का सेंसर, जिससे आप बहुत ही बढ़िया फोटो खींच सकते हैं। लेकिन इसकी रियलिटी अगर आप देखेंगे तो सैमसंग का एच एम टू सेंसर आता है। अब सैमसंग का एच एम वन जो सेंसर है वो बहुत सारे फ्लैगशिप लेवल के फोन्स में आता है। तो आप सोच रहे होंगे एच एम टू उसका एडवांस वेरिएंट होगा, वैसे नहीं है दोस्तों, ये उसका लाइटर वेरिएंट है, क्योंकि कैमरा कटआउट देखते हैं तो बहुत ही छोटा है। तो ये जो सेंसर है ये थिकनेस में भी बहुत ज़्यादा छोटा है और थिकनेस में जितना छोटा होगा तो उसके अंदर उतनी लाइटिंग कम आएगी, इस वजह से फोटो जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं आएंगे। एवरेज फोटोज आ सकते हैं, लेकिन आप जिस तरह से सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बढ़िया फोटो आएंगे वैसे नहीं आएंगे। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों कि इसके अंदर पिक्सल बिनिंग जो है वो नाइन इस टू वन की गई है। अब पिक्सल बिनिंग क्या है, सिंपल भाषा में अगर आपको समझाऊं तो Redmi का Redmi Note 7 Pro ये फोन लॉन्च किया था उन्होंने 48 मेगापिक्सल के सेंसर के साथ, लेकिन जब रियलिटी में आप फोटोज देखते हैं तो 12 मेगापिक्सल कैमरा रहता है उस तरह से आता है। वहां पर पिक्सल बिनिंग थी फोर इस टू वन, तो मतलब 12 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर था और पिक्सल बिनिंग की वजह से ये 48 मेगापिक्सल हो गया था। तो वैसे ही इस फोन में भी ऐसे ही किया है, मतलब 12 मेगापिक्सल के जैसे ही फोटो आएंगे, इतने ज़्यादा शार्प नहीं आएंगे। लेकिन अगर आप कंपेयर करते हैं 12 मेगापिक्सल का एक मिड रेंज फोन लेते हैं और उसके इस फोटो में जो फर्क है वो आपको दिखाई देगा, लेकिन आप जैसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो Xiaomi advertise कर रहा है 108 मेगापिक्सल का सेंसर, उस तरह से फोटो नहीं होगा, क्योंकि इसका और एक पॉइंट है दोस्तों, जो इसके अंदर प्रोसेसर आता है फोन के अंदर वो सपोर्ट ही नहीं करता 108 मेगापिक्सल के सेंसर को। तो आप समझ लीजिए दोस्तों 108 मेगापिक्सल सेंसर से फोटोज इतने अच्छे आ कैसे सकते हैं, मतलब प्रोसेसिंग ही नहीं होगी तो इतने अच्छे फोटो दिखेंगे ही कैसे। ये आपको पागल बनाने का काम चल रहा है। और ये जो फोन है ये Android 10 out of the box मिलता है। अब इस रेंज में जो फोन आते हैं वो एंड्रॉयड 11 के साथ आते हैं, लेकिन ये फोन जो है ये एंड्रॉयड 10 के साथ आता है। जो वेरिएंट है वो आपको six G B RAM one twenty eight G B storage का लेना होगा, मतलब बाईस हज़ार में ये फोन आपको लेना ही लेना होगा अगर आपको इस फोन को लेना है। आप इसको इक्कीस हज़ार में ले नहीं सकते, हाँ आईसीआईसीआई बैंक का कार्ड यूज करते तो ले सकते। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इस फोन में आपको एक हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलता है, मतलब आप दो सिम एक साथ नहीं लगा सकते। और दो सिम की अगर बात करूं तो दोनों ही सिम 5G का सपोर्ट नहीं करते, एक सिम में आप 5G लगा सकते। ये आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि आप आगे जाके जब 5G का यूज़ करेंगे तो शायद आप दो सिम यूज़ कर सकते हैं। तो इस फोन में सिर्फ एक ही 5G वाला सिम सपोर्ट करेगा, दोनों सिम जो है वो 5G को सपोर्ट नहीं करेंगे। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। साथ ही साथ Xiaomi ने ये भी एडवर्टीजमेंट किया है कि इस फोन में जो है IP53 rating है। अब IP53 rating जो है वो सबसे लोएस्ट रेटिंग है, उससे ऊपर है IP68, ये जो है ये सबसे हाईएस्ट है, उसके बीच की रेटिंग चाहिए थी या फिर IP68 rating ही आनी चाहिए थी, लेकिन इस फोन में रेटिंग है IP53। अब इससे ये फोन थोड़ा बहुत बारिश में भीगेगा तो खराब नहीं होगा, लेकिन अगर ज़्यादा पानी गिरता है या फिर आप ऐसे पानी में डालते हैं फ़ोन को, आपने बहुत सारे वीडियोस भी देखे होंगे जिसके अंदर दिखा है कि इस फ़ोन को पानी के अंदर भी कुछ नहीं होता, लेकिन आप उन वीडियो को ठीक से देखते हैं तो आपको ध्यान में आएगा कि बीच के साइड में पानी डाला गया, कहीं पर जो सेंसर है वहां पर नहीं डाला गया, या फिर जहां से पानी अंदर जा सकता है वहां पर नहीं डाला गया। इस वजह से आप फंस सकते हैं। इस फोन में सिर्फ IP53 का रेटिंग आता है जो कि सबसे लोएस्ट क्वालिटी है, मतलब जो बेस है वो रेटिंग आता है, जिस वजह से आप अगर सोच रहे हैं कि ये जो फोन है ये वाटर रेजिस्टेंट फोन है तो वैसा नहीं है दोस्तों।
लगभग जो अभी के जो फ़ोन्स आते हैं वैसे एक नॉर्मल फ़ोन है ये, जो कि थोड़ा बहुत पानी सह लेते हैं। बहुत ज़्यादा पानी गिर जाएगा तो ये फ़ोन ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और साथ ही साथ इस फ़ोन में एनएफसी का सपोर्ट नहीं। अब जो चाइनीज़ वेरिएंट आता है उसके अंदर एनएफसी का सपोर्ट है। हम इंडिया में बहुत कम यूज़ करते हैं, लेकिन फिर भी मेरा काम है आपको बताना, तो मैंने आपको बता दिया इस फ़ोन में एनएफसी का सपोर्ट नहीं है। ये फ़ोन बहुत ही बढ़िया है, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा बहुत ज़्यादा बुरा नहीं है। इस प्राइस पॉइंट पे ठीक ठाक फ़ोन है। अगर आपको एक अच्छा फ़ोन लेना है, आपका बजट 20 से बाईस हज़ार है, तो आपको इस फ़ोन को लेना चाहिए। सिर्फ आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको 108 मेगापिक्सल कैमरा सेंसर के जैसे क्लियरिटी नहीं मिलने वाली, साथ ही साथ 5G का सपोर्ट जो है वो एक ही सिम स्लॉट में मिलने वाला है। मतलब आप 5G वाला फ़ोन ले रहे हैं ऐसा सोच के ले रहे हैं तो आप इस फ़ोन को मत खरीदिए, या फिर कैमरा बहुत बढ़िया इस वजह से खरीदे तो भी मत खरीदिए। लेकिन अगर आपको बाईस हज़ार के अराउंड एक फ़ोन खरीदना है तो आप इस फ़ोन को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ये फ़ोन जो है बहुत ज़्यादा बुरा या फिर बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, मिडल में कह सकते हैं आप इस फ़ोन को। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यही खत्म करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नीचे कमेंट करके बताइए दोस्तों कि आपको क्या लग रहा है Mi 10i के बारे में। आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों।